इमेजिन करें कि आप एक रूम में इंटर करते हैं और जैसे ही आप इंटर करते हैं तो वहाँ पर आपको एक नेम टैग और एक डायरेक्शन मिल जाता है बिना किसी से पूछे। तो यही सारी चीज़ें इंटरनेट के ऊपर DHCP करता है। मतलब आप जैसे ही इंटरनेट यूज करते हैं वहाँ पर ऑटोमेटिकली आपको एक आईपी एड्रेस मिल जाता है जिसकी मदद से आप इंटरनेट से जुड़ पाते हैं और अपनी कनेक्टिविटी को इस्टेब्लिश कर पाते हैं। So hello and welcome guys, मैं हूं अनिल यादव और आप देख रहे हैं cyber guard powered by NeatRoots. और आज के इस वीडियो के अंदर हम DHCP के बारे में जानने वाले हैं, जिसका फुल फॉर्म होता है dynamic host configuration protocol. So without making any delay let's continue. तो सबसे पहले हम देख लेते हैं इसके डिफिनेशन को, जो कि है a network management protocol used to automatically assign IP addresses and other network configurations details to devices on a network. जो कि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया कि DHCP क्या करता है कि आपको एक ऑटोमेटिक आईपी एड्रेस असाइन करता है जैसे ही आप इंटरनेट से कनेक्ट होते हैं। तो बेसिकली ये चीज़ें होती क्यों है, तो इसको समझने के लिए हम एक एग्जांपल का मदद लेते हैं। जैसे कि मान लो कि आप कोई कंपनी में काम कर रहे हैं और वहाँ पर क्या होगा कि आपके पास क्लाइंट आते रहते हैं। तो वहाँ पर क्या है कि जितने भी क्लाइंट्स आते हैं उनके लिए एक अलग मैनुअल एम्प्लॉय रखे गए हैं। मतलब जो काम हो रहा है आपका वो इंटरनेट के ऊपर हो रहा है। तो वहाँ पर आपको क्या करना होता है कि सभी क्लाइंट्स को रिप्लाई करना पड़ता है। तो सभी क्लाइंट्स के लिए एक अलग अलग एम्प्लॉय रखे हुए हैं और अगर आपके पास उतने सफिशियंट एम्प्लॉय ना हो जो कि सभी को रिप्लाई कर पाए तो वहाँ पर आप क्या करेंगे, तो वहाँ पर हम यूज करेंगे कंप्यूटर का, जिससे कि क्या होगा कि हम ऑटोमेटिक रिप्लाईज को ऐड कर देते हैं। जैसे आपने बहुत सारी जगहों पर देखा होगा जो कि बिजनेस व्हाट्सएप यूज करते हैं, तो वहाँ पर जैसे ही आप मैसेज करते हैं तो उनके पास से एक ऑटोमेटिक रिप्लाई आता है, जिससे कि हमें पता चल जाता है कि हाँ अभी ये एक्टिव है और ये इनका वर्किंग टाइम है, तो इतने टाइम पे ये हमें रिप्लाई करने वाले हैं। तो इससे हम सारी चीज़ें समझ जाते हैं। तो यही चीज़ें यहाँ पर भी कंपनी के अंदर हम करने वाले हैं। यहाँ पर हम कंप्यूटर को अपने बोल देंगे कि इनको ऐसे ऐसे रिप्लाई करना है, इनको ऐसे ऐसे जगहों पर ले जाना है। तो यही चीज़ें यहाँ पर DHCP करता है। DHCP क्या करता है कि आप जैसे ही इंटरनेट से कनेक्ट होते हैं तो वहाँ पर एक अलग आपको आईपी एड्रेस अलॉट किया जाता है, जिससे कि network के अंदर कोई भी कोलिजन नहीं होती है और इफेक्टिवली आप इंटरनेट को यूज कर पाते हैं। तो अभी हम देखते हैं कि आखिर DHCP काम कैसे करता है। तो इसके अंदर हमारे पास चार पॉइंट्स है। एक है DHCP डिस्कवर, दूसरा है DHCP ऑफर, तीसरा है DHCP रिक्वेस्ट और लास्ट का है DHCP एक्नॉलेजमेंट। तो इन्हीं स्टेप्स की मदद से ही हमारा जो कनेक्शन है वो बिल्ड हो पाता है और हमें एक आईपी एड्रेस मिल पाती है। तो हम देखते हैं कि आखिर ये सारी चीज़ें होती क्या है। तो सबसे पहले है DHCP डिस्कवर, जो कि क्या करता है, जो क्लाइंट का डिवाइस होता है वहां से एक मैसेज को सेंड करता है DHCP सर्वर के ऊपर। और उसके बाद क्या होता है कि यहाँ पर DHCP ऑफर का काम आता है। तो इसमें क्या होता है कि जो DHCP डिस्कवर से मैसेज यहाँ पर DHCP सर्वर के अंदर रिसीव हुआ है, तो वहां से क्या होगा कि DHCP सर्वर क्या करेगा, यहाँ पर DHCP ऑफर के रूप में एक रेस्पॉन्स सेंड करेगा क्लाइंट के पास, जहां पर क्या होगा कि हमारा DHCP रिक्वेस्ट का काम आएगा। और ये क्या करता है कि DHCP ऑफर को रिसीव करता है और उसके बाद एक रेस्पॉन्स सेंड करता है DHCP सर्वर के ऊपर, जहां पर क्या होता है कि DHCP सर्वर DHCP रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट करता है और उसके बाद एक एक्नॉलेजमेंट सेंड करता है क्लाइंट के पास और उसके बाद हमें हमारा आईपी एड्रेस अलॉट हो जाता है। तो अभी इस चीज़ को हम एक डेली लाइफ एग्जांपल की मदद से भी जानते हैं। तो बेसिकली आप इसको अपने होम network जो कि आप वाईफाई यूज करते हैं उससे कंपेयर कर सकते हैं। मान लो कि आपके पास एक इथरनेट है और वहाँ पर क्या है कि आपके पास बहुत सारे लैपटॉप्स, स्मार्टफोन्स और स्मार्ट टीवीज हैं जो कि उससे कनेक्टेड हैं उस राउटर से। तो यहाँ पर क्या होगा कि हमारा जो लैपटॉप है वो क्या करेगा, यहाँ पर सबसे पहले DHCP डिस्कवर मैसेज सेंड करेगा DHCP सर्वर को और उसके बाद DHCP सर्वर क्या करेगा यहाँ पर, जिसको कि हम राउटर मान सकते हैं, तो ये DHCP सर्वर मतलब जो हमारा राउटर है वो क्या करेगा, यहाँ से एक मैसेज सेंड करेगा, मतलब जो DHCP डिस्कवर आया है उसका एक रेस्पॉन्स सेंड करेगा DHCP ऑफर के फॉर्म में। तो इसको अभी हम ऑफर ही बोलते हैं और इसको डिस्कवरी ही बोलते हैं, रिक्वेस्ट ही बोलते हैं, एक्नॉलेजमेंट ही बोलते हैं। तो यहाँ पर क्या होगा कि जैसे ही हमें रेस्पॉन्ड मिलता है तो इससे क्या होगा कि यहाँ पर जो रिक्वेस्ट है, मतलब जो DHCP रिक्वेस्ट है वो क्या करेगा, उस ऑफर को एक्सेप्ट करेगा और यहाँ से एक मैसेज को सेंड करेगा DHCP सर्वर के ऊपर जो कि हमारा राउटर है। तो यहाँ पर हमारे पास जैसे ही रिक्वेस्ट आता है तो उसके बाद DHCP सर्वर क्या करता है, यहाँ से एक आईपी एड्रेस अलॉट करता है DHCP एक्नॉलेजमेंट को और जैसे ही एक्नॉलेजमेंट को आईपी एड्रेस मिलता है उसके बाद जो हमारा क्लाइंट है वो डायरेक्टली इंटरनेट से कनेक्ट हो जाता है एक अलग आईपी एड्रेस से, जो कि आप इस डायग्राम में भी देख सकते हैं। सबसे पहले क्या होता है कि DHCP डिस्कवर का एक रिक्वेस्ट जाता है जो कि उनको आईपी एड्रेस का रिक्वेस्ट होता है कि हमें एक आईपी एड्रेस अलॉट करें। उसके बाद DHCP सर्वर क्या होता है कि एक ऑफर अलॉट करता है और जैसे ही ऑफर यहाँ पर आता है, मतलब जो एक आईपी एड्रेस होता है वो DHCP रिक्वेस्ट के पास जाता है और उसके बाद DHCP रिक्वेस्ट क्या करता है कि बहुत सारे आईपी एड्रेस के अंदर एक आईपी एड्रेस को सिलेक्ट करता है और जैसे ही उस आईपी एड्रेस को सिलेक्ट करने के बाद वहां से एक रेस्पॉन्स जाता है DHCP सर्वर के ऊपर, तो DHCP सर्वर क्या करता है कि उस आईपी एड्रेस को एक्नॉलेज कर देता है DHCP क्लाइंट के पास। मतलब हम जो लैपटॉप यूज करते हैं उसके ऊपर एक आईपी एड्रेस अलॉट हो जाता है और उसके बाद हम इंटरनेट से कनेक्ट कर पाते हैं। सो गाइज आई होप कि अभी तक आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि आखिर DHCP काम कैसे करता है। तो अभी हम देख लेते हैं इसके benefits को। तो यहाँ पर सबसे पहले हमारे पास आता है ऑटोमेटिक आईपी असाइनमेंट, जो कि मैंने स्टार्टिंग में ही आपको एक एग्जाम्पल के अंदर बताया था कि अगर आप क्लाइंट्स को मैनुअली आईपी एड्रेस देते हैं तो वहाँ पर आपका बहुत टाइम वेस्ट होगा और उसके बाद आप अच्छे से वहाँ पर आईपी एड्रेस अलॉट नहीं कर पाएंगे। लेकिन वहीं पर अगर हम ऑटोमेटिक आईपी असाइनमेंट मतलब DHCP यूज करते हैं तो यहाँ पर क्या होगा कि हमारा जो आईपी होगा वो सभी को अलग आईपी एड्रेस मिलेगा, जिससे कि सीमलेसनेस होगा और उसके बाद कोई भी कॉलिजन नहीं होगा और ईजिली और फास्ट वे में सबको एक आईपी एड्रेस मिल जाएगा। और उसके बाद हमारा आता है सेंट्रलाइज्ड मैनेजमेंट। तो DHCP के अंदर क्या होता है कि जितने भी आईपी एड्रेस हैं या फिर जितने भी कॉन्फ़िगरेशन डिटेल्स हैं वो सब DHCP सर्वर के अंदर मैनेज्ड होता है, जिसकी वजह से सर्फिंग बहुत ही ईजी से हो पाती है और इसीलिए हम यहाँ पर सेंट्रलाइज्ड मैनेजमेंट इसको बोल रहे हैं। और उसके बाद हमारे पास आता है आईपी एड्रेस रीयूज। तो यहाँ पर ये पॉइंट बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको भी आपको समझना जरूरी है। जैसे कि मान लो कि अगर आप कोई राउटर के अंदर कनेक्ट हो रहे हैं तो वहां पर मान लो कि आपका जो आईपी एड्रेस है वो है one nine two dot one six eight dot zero dot one. तो वहां पर क्या होगा कि जैसे ही आप उस राउटर के अंदर कनेक्ट होते हैं तो आपको एक आईपी एड्रेस अलॉट होता है और जैसे ही आप उस राउटर से लीव करते हैं, मतलब अपना वाईफाई बंद करते हैं, तो वहाँ पर क्या होगा कि जो आईपी एड्रेस आपके पास था, अगर कोई दूसरा डिवाइस वहाँ पर कनेक्ट करता है तो उसके पास वो आईपी एड्रेस रीयूज हो सकता है। इसी वजह से हम DHCP को यूज करते हैं। सो गाइस आई होप कि आप लोगों को DHCP के बारे में सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। और अब मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक के लिए stay safe, stay secure, thank you and happy networking.